साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal bharti में मैंने बताया था आपको, सुबह मॉर्निंग वीडियो में बताया था कि आपकी जो joining होने वाली है वो पंद्रह फरवरी से पहले हर हाल में आपकी joining होने वाली है। तो साथियों वीडियो वाले तो जो lekhpal वाले हैं वो घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनकी joining पंद्रह फरवरी से पहले चार पाँच छः सात किसी टाइम पे हो जाएगी, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका नियुक्ति पत्र भी आपको बीस जो जनवरी रखी गई डेट शायद उसी को मिल जाए। हाँ, राम मंदिर के चक्कर में थोड़ा बहुत एक आध दिन डिले होगा तो हो जाएगा, अदरवाइज़ आपको joining लेटर मिल जाएगा। ठीक है साथियों। और साथियों जैसा कि आपको मालूम है कि मुख्य सेविका का मैं सोई बताता, मैंने कहा दूसरे वीडियो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। फिर जो मुख्य सेविका है, देखो कोर्ट केस की बात करें तो उसका ऑफिशियल अपडेट आपने देख भी लिया होगा। जो वो गर्ल्स हैं, जो महिलाएं हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। रीज़न क्या है, उनका सबसे पहले रिजल्ट आना था और इस पर काम बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रहा था मुख्य सेविका पर। लेकिन ये तुम्हारा, मैं बार बार कहता हूँ कि अगर कहीं भी यूपी ट्रिपल एस सी की कोई भर्ती में अगर कोर्ट केस हो गया तो ये मान लो भर्ती बर्बाद हो गई वो एकदम से। तो इसी प्रकार से मुख्य सेविका में हुआ, इसमें कोई भी अड़चन नहीं थी और एक कोर्ट केस निकल आया, ठीक है, और उसको उस कोर्ट केस के चक्कर में ये भर्ती एकदम से अटक गई है, इस पर कोई भी वर्क नहीं हो रहा है। ठीक है साथियों। और इस कोर्ट केस की आज हियरिंग थी, आज अठारह तारीख आज हियरिंग थी, लेकिन हियरिंग हो ही नहीं पाएगी। सीधी बात यह है, इसमें कोर्ट को केस लिस्टेड ही नहीं है। चलो आपको मैं अपडेट दिखा देता हूँ एक बार, तो आपको समझ में आ जाएगा ऑफिशियल इसमें क्या अपडेट है, किस प्रकार से ये कोर्ट केस लिस्ट था और क्यों इसकी हियरिंग नहीं हो पाई। ठीक है साथियों, अब दिखाता हूँ एक बार मैं आपको। देखो साथियों, ये कोर्ट केस आपको मालूम ही होगा, ये मुख्य सेविका वालों का है बारह नौ सौ चौबीस, जिसका मैंने उसका वो भी दिखाया था कि इसमें पचहत्तर अदर लोग हैं उसके हिसाब से। देखो ये जो हियरिंग थी फर्स्ट इसकी हुई थी फर्स्ट सितंबर सितंबर दो हज़ार बाईस को, ठीक है। और देखो ये वाला आज का नेक्स्ट हियरिंग आज होनी थी अठारह अठारह जनवरी को इसकी नेक्स्ट हियरिंग होनी थी, लेकिन इसमें हियरिंग की कोई डेट ही मेंशन नहीं की गई है पूरे उसमें। और क्यों नहीं की गई है, देखो फ्रेश लिस्ट होती है तो उम्मीद रहती है, लेकिन इसमें देखो ये टाइप कौन सा है, एडिशनल अनलिस्टेड। और ऐसे कोर्ट केस तो हमने बहुत सारे देखे हैं। एडिशनल अनलिस्टेड में lekhpal का दो साल गुजर गए, इसी दो डेढ़ दो साल गुजर गया इसी चक्कर में कि इसका लिस्टेड ही नहीं हुआ। अब देखो इसको आपको करना क्या है मैं समझा देता हूँ आप लोगों को। आयोग जाना है, आयोग के द्वारा इस प्रकार की बात करनी है आयोग को जाकर, मतलब ऐसा नहीं कि दो चार लोग चले जाएंगे, पच्चीस तीस लड़कियां अगर जाएंगी तो उनके द्वारा उनका प्रेशर बनेगा और उनसे कहा जाएगा कि सर हमारा रिजल्ट निकाल दो, लेकिन कोर्ट केस के अधीन ही निकाल दो, फाइनल रिजल्ट मत देना आप, लेकिन ये कोर्ट केस का अधीन निकल जाएगा तो आपका भला हो जाएगा, अन्यथा की स्थिति में कोर्ट केस के चक्कर में आप पिसते रहोगे और कुछ नहीं होगा। ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ इस चीज़ के बारे में प्रोसेस पूरी। तो आपको आयोग जाना ही पड़ेगा और आयोग में बात करनी पड़ेगी, रखनी पड़ेगी अपनी बात कि सर हमारा रिजल्ट चाहे कैसे भी निकाल दो, हम डीवी का रिजल्ट, अभी तो डीवी रिजल्ट ही निकलेगा ना, तो डीवी रिजल्ट निकलवा दो और चाहे कोर्ट केस के अधीन निकलवाओ, ये बाद में चल के कुछ भी हो, लेकिन इसके चक्कर में डिले हो जाएगा बहुत ज़्यादा। ठीक है साथियों, तो आपको यही काम करना है, और करोगे नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी फिर बहुत ज़्यादा।
ठीक है साथियों, तो मुख्य सेविका की मैंने बता दिया, मुख्य सेविका वालों को क्या करना है क्या नहीं करना है वो समझ लेना आप, क्योंकि आपकी कोर्ट केस की हियरिंग नहीं हो रही है। दूसरा, बंद रोगा का ऑफिशियल नोटिस साथियों, बंद रोगा के साथी बहुत ज़्यादा परेशान है, देखो बंद रोगा का पीटी होना है। अब देखो इनके पास काम तो बहुत ज़्यादा ही है, तो हम भी मानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी में बहुत अधिक काम है और स्टाफ बहुत कम है, इसके चक्कर में काम हो नहीं पाता है, सही बात है। लेकिन साथियों जो भर्तियां हैं उनको तो सुचारू रूप से चलाए। अब देखो पीटी, बंद रोगा का पीटी जो है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होना था जनवरी में, अब इसकी भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं हो रही है कि कब होगा, तो ये भी आपका फरवरी में जग गया। ठीक है साथियों, ये जनवरी में अब नहीं होने वाला है। तुम्हारा पीटी, बंद रोगा का पीटी का जो पीटी है वो फरवरी में जाएगा, अब जनवरी में नहीं होगा। और जनवरी लास्ट में हो सकता है कि इसकी ऑफिशियल नोटिस आ जाए, अन्यथा की स्थिति में इसके जनवरी में पीटी होने का कोई चांस अब नहीं है। ठीक है, जैसा मैंने बार बार बता रहा था, मैं जनवरी में होगा, जनवरी में आप ये इसके चक्कर में लगे पड़े हैं सारे रिजल्टों के चक्कर में, रिजल्ट आए उसके बाद कुछ कहानी आगे बढ़ी। ठीक है, तो ये पीटी आपका फरवरी में होगा और आप अपनी मेहनत कर रहे हैं साथियों, तो तोड़ना मत, बीच में ब्रेक मत करना। आपकी अपनी जो फिजिकल की तैयारी है एकदम से सुचारू रूप से बनाए रखना, और जब ही आप क्वालिफाई हो पाओगे। और एक चीज़ समझ लो, पी बंद रोगा वालों, आपके पास में अगर आप जस्ट कट ऑफ पर भी हो ना तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, रोक नहीं पाएगा। बहुत कम लोग हैं और बहुत सारे लोग lekhpal के भी होंगे, बहुत सारे अन्य भर्ती के होंगे, उन्होंने छोड़ दिया, वो नहीं जाएंगे इसके पीटी देने। ठीक है, तो जिसका भी जस्ट कट ऑफ पर भी है वो भी अपनी तैयारी बनाए रखे। अगर आप बिल्कुल एकदम प्रिपेयर हैं कि आपको जॉब चाहिए सरकारी, तो आप इसकी तैयारी बनाए रखो और आपकी जॉब लगेगी। ठीक है, जस्ट कट ऑफ वालों की भी बता रहा हूँ मैं, इसकी कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगी। रीज़न क्या है, सात सौ करीब वैकेंसी है, सोलह सौ पंद्रह सोलह सौ लोग क्वालिफाई किए गए हैं, ज़्यादा क्वालिफाई हुए भी नहीं है, दूने भी नहीं है। ठीक है, क्वालिफाई तो आप समझ लेना बहुत ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाली है इसकी। और ए जी टी ए, जैसे मैं बार बार बताता हूँ, ए जी टी ए, जे ई और फार्मासिस्ट का जो नोटिफिकेशन है आपका लाइन में है, एकदम आने वाले हैं। अब ये नहीं कहूँगा मैं कि अभी आज ही आ जाएंगे, एक दो दिन में आपके नोटिफिकेशन आने शुरू हो जाएंगे। ठीक है साथियों, ए जी टी ए का भी, ए जी का, ए ई जे ई का, तो ए जी टी ए और जे ई के नोटिफिकेशन बन गए हैं, लगभग बन के तैयार हैं। अब इनमें कोई फर्दर काम नहीं होना है, बन के तैयार हैं। कभी भी आपकी नोटिफिकेशन जो है जारी हो सकते हैं। और एक फार्मासिस्ट का भी है तो वो भी कभी भी जारी हो सकता है। तो तीन नोटिफिकेशन PET 2022 से जारी होंगे। अब देखो एक चीज़ और मैं बता दूं, PET 2022 की जो वैलिडिटी है 24 जनवरी तक है, उसकी एक दो दिन में या मतलब 24 तारीख तक या 24 तारीख के बाद जो आयोग है उसकी नोटिस देगा कि इसकी वैलिडिटी इतने महीने बढ़ाई जाती है। ठीक है साथियों, तो इसको भी आप निश्चिंत रहिए कि आपकी वैलिडिटी 24 को ख़त्म हो रही है, लेकिन एक आध दो महीने वैलिडिटी इसकी एक महीने या चुनाव तक बढ़ाई जा सकती है, जब तक फरवरी उसका PET 2023 का रिजल्ट नहीं आ जाता और PET 2023 का रिजल्ट फरवरी में आने वाला है, तब तो इसकी वैलिडिटी बढ़ा दी जाएगी।
ठीक है, तो इस, इसका भी ध्यान रखें आप। दूसरा, वीडियो की मैं कई बार बता रहा हूँ, हर बार बता रहा हूँ वीडियो के लिए, वीडियो के लिए चौबीस जनवरी को आप पहुँचिए पिकअप भवन पर, तो अपना शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन कीजिए और सचिव जी से बात कीजिए अपने रिजल्ट के बारे में। और हो सकता है कि उससे पहले मतलब रिजल्ट आ जाए, उसके बाद में रिजल्ट आ जाए। रिजल्ट तो आना ही आना है आपका, लेकिन जनवरी में बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि आप रिजल्ट आ जाएगा आपका, ठीक है, डीवी के लिए। और आप तैयार रहिए, पाँच से छः हज़ार लोगों का डीवी होना है निश्चित तौर पर, ठीक है साथियों। तो इसमें ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको बताते रहता हूँ। दूसरा, कंबाइंड टेक्निकल दो हज़ार सोलह का रिजल्ट के बारे में बहुत लोग परेशान थे, लेकिन कंबाइंड टेक्निकल पर काम चल रहा है और आपका रिजल्ट भी फरवरी में आने की बिल्कुल संभावना उम्मीद है, ठीक है साथियों। पहले चल ही नहीं रहा था काम, आ, काम बिल्कुल हुआ ही नहीं, तो कंबाइंड टेक्निकल पर काम चल रहा है, आपकी रिजल्ट आएगा। मंडी का, मंडी इंस्पेक्टर पर भी काम चल रहा है, आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है साथ। जेई पे काम चल रहा है, रिजल्ट आएगा। एएसओ पे काम चल रहा है, रिजल्ट आएगा, ठीक है साथियों। जिन पे काम चल रहे हैं रिजल्टों पे, उनके रिजल्ट आने वाले हैं। दूसरा, बीपीओ की परीक्षा के बारे में बहुत सारे लोग पूछते हैं कि बीपीओ की परीक्षा अब कब होगी। मैंने पहले भी कई बार बताया कि फरवरी में होगी, लेकिन अब ये परीक्षा फरवरी में नहीं होने वाली, ये परीक्षा गई चुनाव के बाद, ठीक है साथियों, क्योंकि कोई भी परीक्षा कराने का मूड है नहीं आयोग का। हाँ, हो सकता है तो एक परीक्षा को आप ध्यान रख लेना, आईटीआई इंस्ट्रक्टर की परीक्षा करवाने का मूड है, अगर हो सकता है तो। इसके भी बारे में कोई पूरी गारंटी नहीं है कि हो जाएगा ही। आईटीआई इंस्ट्रक्टर की परीक्षा हो सकती है, अन्यथा की स्थिति में कोई परीक्षा नहीं होगी, ठीक है। जूनियर असिस्टेंट पचपन सौ बारह पदों पर भी परीक्षा चुनाव के बाद गई, सारी परीक्षा चुनाव के बाद जा रही हैं। ऑडिटर की हो, दंत चिकित्सक की हो, एक्सरे टेक्नीशियन की हो, किस कोई भी भर्ती हो, सारी परीक्षाएं बाद में जा रही हैं, उससे पहले परीक्षा नहीं हो रही। आईटीआई इंस्ट्रक्टर की आप थोड़ा सा मान के चल सकते हो, परीक्षा हो सकती है, अन्यथा की स्थिति में वो भी परीक्षा नहीं होगी। तो ठीक है साथियों, ये रहा वीडियो। वीडियो अच्छा लगता है तो साथियों लाइक शेयर कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब करके रख लो, बेल आइकन दबा दो, जिससे मेरे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ठीक है साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद।